बहुत से लोग मुझे मैसेज कर रहे हैं कि भाई sbg global account में मेरा activation और डिपॉजिट में बैलेंस हो कर रहा है, तो अगर मुझे इसको withdraw करना होगा तो कैसे करूंगा। तो चलिए आज की इस वीडियो में इसी के बारे में मैं आपको समझाता हूं। देखो, जैसे ही आप अपने मोबाइल में अपने sbg global account को ओपन करोगे तो सबसे पहले तो आपका यहां पर अपना अकाउंट जो है शो होगा, आपका SBG ID show होगा। फिर उसके बाद में जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो नीचे स्क्रॉल करने के बाद में आप वैलेट वाले ऑप्शन में जाओगे तो आपको वहां पर activation और डिपॉजिट और अपग्रेडेशन का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें कि आप मेरा देख सकते हैं activation में $104.84 है और डिपॉजिट में आप देखेंगे $53.46 हमारा यहां पर शो कर रहा है। अब हमें इसको withdraw करना है तो भाई कैसे करेंगे, तो सबसे पहले तो मुझे यहां पर देखिए withdraw के ऑप्शन पर दिखाई दे रहा है, मैं यहां withdraw के ऑप्शन पर मैं क्लिक करूंगा। चलिए withdraw के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करूंगा तो क्लिक करने के बाद में यहां पर क्रिप्टो withdrawal पैनल का ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहां पर एक पहले ही ऑप्शन दिखाई देगा स्टेकिंग रिवार्ड वैलेट में, जो कि हमारा $35.76 शो कर रहा है। कम्युनिटी रिवार्ड वैलेट $13.48416 शो कर रहा है। अब देखो एक बात यहां पर देखो, यहां चूज वैलेट के ऑप्शन पर सबसे पहले तो क्लिक करना पड़ेगा। चलिए चूज वैलेट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं कि भाई हमें कौन से वैलेट से withdraw करना है। तो यहां पर दो ही वैलेट शो कर रहा है, staking reward wallet, community reward wallet. यानी कि यहां पर केवल यदि आपको जो है स्टेकिंग रिवार्ड वैलेट से ही withdraw कर पाओगे और कम्युनिटी रिवार्ड वैलेट से ही withdraw कर पाओगे। आप activation और डिपॉजिट में जो बैलेंस शो कर रहा है उसको आप नहीं withdraw कर पाओगे, क्योंकि withdrawal में इसका ऑप्शन ही नहीं दिया गया है। तो अब ये आपको समझ में आ गया होगा। फिर से मैं अपने यहाँ बैक आ जाता हूँ स्क्रीन पर। बैक आने के बाद में अभी आप देखिए यहाँ पर आपको एक ऊपर में भी ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा रिवार्ड वैलेट का। रिवार्ड वैलेट में स्टेकिंग रिवार्ड का, कम्युनिटी रिवार्ड का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। तो यदि आप withdrawal करना चाहते हो, अपने बैंक अकाउंट में पैसा लेना चाहते हो, तो आपको यहां पर स्टेकिंग रिवार्ड और कम्युनिटी रिवार्ड में जो बैलेंस शो कर रहा है आप उसी बैलेंस को withdraw कर सकते हो। जो activation deposit में शो कर रहा है इसको आप withdraw नहीं कर सकते हो। अब देखो, इसको withdraw करने का सबसे आसान तरीका यह है कि यदि आप इसी डॉलर को अपने आईडी पर इन्वेस्ट कर दो, जो $104 मेरे यहां पर शो कर रहा है ना, तो अब मुझे इसी डॉलर पर, इसी आईडी पर इन्वेस्ट कर देना पड़ेगा। अब जो इनकम होगी वो हमारा स्टेकिंग रिवार्ड में शो होगा, तो धीरे धीरे हमारा इनकम होता जाएगा और हम स्टेकिंग रिवार्ड से withdraw कर लेंगे। तो सीधी सी भाषा में आप एक बार फिर से समझ जाइए कि भाई यदि आपको activation और डिपॉजिट वाला जो बैलेंस withdraw करना है उससे आपको अपनी आईडी को रीस्टेक करना पड़ेगा। यदि आपको नहीं पता कि भाई आईडी को रीस्टेक कैसे किया जाता है तो मेरी यह वीडियो देखिए जिसमें मैंने आपको बताया कि आप आईडी को रीस्टेक कैसे करोगे, बहुत ही आसानी तरीके से समझ जाओगे। तो चलिए बस आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहा होगा। यदि और भी कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताइएगा।